नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी अभी हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नया नोटिस जारी किया गया है सीईटी से रिलेटेड। सीईटी से संबंधित तीन लाख युवाओं को एचएसएससी ने सख्त संदेश भेजा है। साथियों, ये नोटिस सभी कैंडिडेटों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप इस नोटिस को रीड नहीं करते हैं तो साथियों आपको इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है। और अगर आप ऐसे ही सभी भर्तियों से रिलेटेड जानकारी सबसे पहले पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए साथियों, मुख्य मुद्दे पर चलते हैं कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से क्या नोटिस भेजा गया है सीईटी से रिलेटेड। ये देखिए साथियों, notice regarding last opportunity for verification withdrawal of claims made in claims, यानी कि साथियों जो लिंक एक्टिव हुआ था विड्रा करने का और या आप किसी कैंडिडेट को नंबर नहीं मिले हैं वो लेने का, वो तो एक अलग विषय हो गया था। लेकिन जब ये 10 मार्च यानी कि पिछली बार साथियों ये नोटिस 7 मार्च को जब जारी हुआ था तो इसमें बदलाव कर दिया गया था। बदलाव क्या किया गया था वो देखिए साथियों, पहले तो ये प्रोविजनल कैंडिडेटों के लिए ज़रूरी था, लेकिन उसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो, एक्स सर्विसमैन हो, डिपेंडेंट एक्स सर्विसमैन हो, इन सभी के लिए, चाहे वो प्रोविजनल हो या नहीं हो, उन सभी के लिए साथियों अपनी जो कैटेगरी सर्टिफिकेट थी वो अपलोड करना अनिवार्य था। अब इसमें बता दिया है कि लास्ट अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, 15 मार्च के बाद इस डेट को आगे नहीं एक्सटेंड किया जाएगा। और अगर कोई कैंडिडेट, हमने साथियों इसके ऊपर पहले वीडियो बनाकर बता दिया है कि अगर आप अपनी कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करते हो तो आपको जर्नल में काउंट किया जाएगा और जर्नल का खामियाजा साथियों आपको पुलिस भर्ती में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि पुलिस भर्ती में साथियों जो एज क्राइटेरिया रहता है इसमें ये देखिए एज भी आपकी जर्नल के हिसाब से ही काउंट की जाएगी। General category provide such a candidate fulfil age और क्वालिफिकेशन, सारी आपकी जर्नल के हिसाब से मानी जाएगी, इसलिए आप कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो अपलोड जरूर कर दें, क्योंकि हो सकता है डज not match परिवार पहचान पत्र। अगर आपका परिवार पहचान पत्र से जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन के समय आपने कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड किया था वो मैच नहीं होता है तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। 10 मार्च का ये नोटिस है, अभी अभी जारी किया गया है। दोबारा से साथियों, पहले ये नोटिस 7 मार्च को जारी हुआ था, अब 10 मार्च को एसएससी ने ये कह के जारी किया गया है कि लास्ट अपॉर्चुनिटी आपको दी जा रही है, इसके बाद कोई चांस नहीं दिया जाएगा। ये सीईटी वाला वन टाइम रजिस्ट्रेशन का टेम्पो नहीं बनने वाला जो लगातार डेट बढ़ाई जाएगी अब। और ये क्योंकि मात्र 8 दिन का समय दिया गया है, ये कैटेगरी सर्टिफिकेट वाली बात है साथियों जो अनिवार्य किया गया है, ये बाद में जोड़ा गया है विषय, इसलिए सभी कैंडिडेट इसको ध्यान से देखें, वरना 3 लाख कैंडिडेटों को खामियाजा भुगतना पड़ सकता है।
अब आप इस बात को कितना सीरियस लेते हैं और जिन कैंडिडेटों ने अपलोड कर दिया है अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट, उनको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है साथियों, वो निश्चिंत रहें। तो अपना जो भी इसमें साथियों आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है वो करें। जो भी आपका डाउट है वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।